आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
तो फ्रेंड्स, आज का हमारा क्वेश्चन है कि हमसे बोला है कि हम किस तरीके से कंट्रीब्यूट कर सकते हैं to in the maintenance of green wealth. हमारी जो कम्युनिटी है, हमारी locality है जहाँ पर हम रह रहे हैं, वहाँ पर अगर हमें ग्रीन वेल्थ का मेंटेनेंस करना है तो हम किस तरीके से हमारा योगदान दे सकते हैं। हमें लिस्ट बतानी है उन एक्शंस की जो कि हम कर सकते हैं। सबसे पहले ग्रीन हेल्थ मतलब होता है प्लांट्स, ट्रीज़, इसका बचाव करना, इसको लगे रहने देना, जिससे कि हमारा जो इन्वायरमेंट है वो क्लीन रह सके, हमारे लिए भी इजी हो। तो सबसे पहले हम क्या कर सकते हैं, सबसे पहले हमारा ये फ़र्ज़ होता है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा जो प्लांट्स होते हैं या फिर ट्रीज़ होते हैं उसको अपनी locality में क्या करें, ग्रो करें, उनको ज़्यादा से ज़्यादा उगाएं अपनी locality के अंदर। उसके बाद अगर हमने उगा दिया है तो ऐसा नहीं है कि उगा के छोड़ना है, हमको उसको पूरा प्रोटेक्ट करना है, प्रोटेक्शन देना है। एंड ऑल्सो जो उसका पर्टिकुलर टाइम है कि दिन में दो बार उसको क्या करना है, वाटरिंग करनी है, उन प्लांट्स को पानी देना है और साथ में एनिमल्स से उन प्लांट्स को बचा के रखना है। Then उसके बाद जितने भी हमारी locality में लोग हैं, मतलब जितने भी रेसिडेंट्स हैं, मतलब जितने भी लोग रह रहे हैं, उन सबको बताना है, उनको अच्छे से समझाना पड़ेगा कि हाँ इत-, ये बेनिफिट्स होते हैं ट्री लगाने के या फिर प्लांट लगाने के, जिसकी वजह से हम तो लगा रहे हैं बट हमारे साथ साथ वो लोग भी ज़्यादा से ज़्यादा अफॉरेस्ट्रेशन करें, ज़्यादा से ज़्यादा ट्री लगाएं। और इसी के साथ हमें ये भी बताना पड़ेगा, उनको ये भी सिखाना पड़ेगा कि अगर हम क्या कर देंगे, ट्रीज़ को काट देंगे तो ट्रीज़ को काटने के बाद क्या-क्या चीज़ गलत होती है या फिर हमारे लिए ये क्यों हार्मफुल होता है ट्रीज़ को काटना या फिर डिफॉरेस्टेशन होना, ये भी उनको पता होना चाहिए, जिससे कि वो ट्रीज़ को कट ना करें। तो ये कुछ ऑप्शंस हैं या फिर ये कुछ पॉइंट्स हैं जो कि हम कर सकते हैं to maintain the green wealth of our locality. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।